क्या आपने कभी बैगन का यूज़ करके कोई स्नैक्स रेसिपी रेडी की है? I am sure ये रेसिपी जब आप देखोगे तो आप भी इसे बनाओगे ज़रूर। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। मैं बैगन के बहुत ही टेस्टी से कटलेट्स बना रही हूँ। तो वीडियो को ज़रूर देखिएगा और पसंद आए तो शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और कौन सी सिटी से मेरा वीडियो देख रहे हो कमेंट करके मुझे ज़रूर से बताइएगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मेरे लिए दो बैगन मीडियम साइज़ के बैगन थे, इसको छील के चॉप कर लिया और पैन में ना बस थोड़ा सा ही ऑयल आधे चम्मच जितना मैंने गरम कर लिया था और ये बैगन के पीसेस इसमें डाल देंगे। और बैगन के साथ मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ काफ़ी सारे मटर तो मटर का सीज़न बस ख़त्म ही होने वाला है, आप इसको इस्तेमाल कीजिए, फ्रेश मटर है ये, सवा कप जितने। बस हमें करना क्या है, धीमी आंच पे ढक के दो मिनट ही इसको पकाना है मतलब थोड़ा सा बस ये सॉफ्ट हो जाए, मटर भी सॉफ्ट हो जाए, बैगन भी सॉफ्ट हो जाए, इतना बस हमें इसको पकाना है। एक मिनट के बाद थोड़ा सा हिला दें, चला दें, बस दो मिनट ही पकाना है और ढक के वापस एक मिनट मैंने छोड़ दिया और बस अब गैस को कर लीजिएगा ऑफ। बैगन के पीसेस जो है हल्के सॉफ्ट हो चुके हैं, मटर भी सॉफ्ट हो चुके हैं, इसको पूरी तरह से ठंडा कर लीजिएगा। उसके बाद मिक्सी के जार में डाल के इसको ब्लेंड कर लीजिएगा, इसकी पेस्ट तैयार करनी है। तो बैगन मटर दोनों ही गायब हो गए, बच्चों को तो दिखेगा ही नहीं कि हमने वेजीज क्या डाली है इसमें। अब इसमें डाल रही हूँ हरी लहसुन काफ़ी सारी, मतलब वन फोर्थ कप जितनी आप अपने हिसाब से डाल सकती हो। कड़ी पत्ता और पुदीना थोड़ा थोड़ा सा मैंने लिया है, बहुत बढ़िया सा फ्लेवर आता है तो इसको मिस मत कीजिएगा। हरी मिर्ची आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा, कम ज़्यादा जितनी आपको पसंद हो। मैंने यहाँ पे क्या किया था, पोहे उठाए थे, उसको वॉश करके और साइड में रख लिए थे पंद्रह बीस मिनट पहले। तो ये धुले हुए, सोक किए हुए, मतलब पानी निकाल दीजिएगा और साइड में रख लीजिएगा। और ये पोहे इसमें हमें मिक्स करना है, अच्छी खासी बाइंडिंग आ जाएगी। थोड़ा सा जीरा मैंने डाल दिया, नमक स्वाद के अनुसार डाल दें और इसको ब्लेंड कर लें। तो मैंने अभी आधे पोहे डाले थे क्योंकि मिक्सी का जार फुल हो रहा था, बाकी के पोहे भी मैं इसमें ऐड कर ले रही हूँ। पोहे की जगह पे आप सूजी का भी इस्तेमाल यहाँ पे कर सकते हो। मैंने आज पोहे का यूज़ किया है। बोल में सारा मिक्सचर मैंने डाल दिया। इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डाल रही हूँ, आप अपने पसंद के हिसाब से मसाले डालिएगा जो आपको पसंद हो फ्लेवर। वैसे ये फ्लेवर जो मैंने डाले ना, ये आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो अब इसमें कुछ चीज़ें और मैं ऐड कर रही हूँ, जैसे कि मैं ब्रेड क्रम्स इसमें डाल रही हूँ। तो चार ब्रेड की स्लाइस मैंने ब्लेंड कर लिए थे, ये ब्रेड क्रम्स फ्रेश वाले इसमें डाल रही हूँ। इसकी जगह पे आप बेसन का भी इस्तेमाल कर सकते हो, या बेसन पसंद ना करो तो चावल का आटा भी आप डाल सकते हो। इससे अच्छा खासा क्रंच आएगा हमारे कटलेट्स में। तो मैं यहाँ पे कोई स्लरी वगैरह नहीं बना रही हूँ, मैं सिंपल ही इसको रख रही हूँ, बस सब सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्सअप हो जाए और फिर हम इसके बनाएंगे बहुत ही टेस्टी से कटलेट। तो ये रेसिपी आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। बच्चे कई बार होता है बैगन नहीं खाते, मटर नहीं खाते, तो ये बिल्कुल इस तरह से छुप जाएंगी सब्जियां कि पता ही नहीं चलेगा कि हमने इसमें बैगन डाला भी है कि नहीं डाला है। आप अपने पसंद की वेजीज इसमें डाल सकते हो, जैसे बैगन मटर मैंने थोड़ा सा पका लिया था, आप चाहो तो लौकी पका लो, गाजर थोड़ा सा पका के आप डाल सकते हो। तो आप कोई भी वेजीज का इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये रेसिपी बिल्कुल मिस मत कीजिएगा, बनाइएगा ज़रूर। तो मैंने इसको कुछ इस तरह से रेक्टेंगल शेप दिया। आप कोई भी शेप में बना सकते हो, सर्कल, ओवल या फिर ट्रायंगल शेप भी आप दे सकते हो। तो मैं इसको, मैंने जैसे कहा कि मैं सिंपल ही रख रही हूँ। आप चाहो तो एक स्लरी बना लो आटे की और फिर ब्रेड क्रम्स में आप लपेट लो और ज़्यादा क्रंच चाहिए तो वैसे भी आप बना सकते हो। तो इसको हम शैलो फ्राई करेंगे। तो पैन में मैंने ऑयल गरम कर लिया था। मीडियम फ्लेम पे हम इसको अल्टाते पलटाते हुए, एकदम फटाफट से पलटाना नहीं है, बस जैसे थोड़ा सिक जाए पलटा लें और फिर बस ये कटलेट जो है बन के बिल्कुल तैयार है। तो कैसी लगी आज की ये बढ़िया सी रेसिपी आपको? वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें, कमेंट में यमी ज़रूर टाइप कीजिएगा अगर आपको भी ये कटलेट जो है यमी यमी लगे हो। तो मैंने इसके साथ बढ़िया सी धनिया पुदीने की चटनी भी बनाई थी और सॉस भी सर्व की है। वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ इसको शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। पेज पे नए हो तो पेज को फॉलो कर ले, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thanks for watching. जय श्री गणेश, वाहेगुरु जी।